नमस्कार, खबरों का पंचनामा में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कांची बंसल। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। जल्द थम सकती है रूस Ukraine जंग, राजदूत कंबोज ने कहा भारत ने दिखाया शांति का रास्ता, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर PM Modi की दिखी ताकत। सुरक्षा मामले पर Congress के आरोपों पर CRPF ने दिया जवाब, कहा Rahul Gandhi ने 2020 के बाद से 113 बार किया सिक्योरिटी नियमों का उल्लंघन। केरल में NIA की बड़ी कार्रवाई, PFI के 56 ठिकानों पर छापेमारी, नाम बदलकर आतंक के लिए फंडिंग जुटाने का आरोप। सुशांत मामले में सामने आया नया मोड़, मोर्चरी सर्वेंट रूप शाह का बयान दर्ज करेगी सीबीआई, खुल सकता है हत्या का राज। Kolkata में रद्द हुआ singer Arijit Singh का कॉन्सर्ट, BJP नेता ने कसा तंज, कहा भगवा रंग से डर गई Mamata Banerjee. खबरों के सिलसिले में शुरुआत करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के साथ। संयुक्त राष्ट्र में भारत की स्थायी राजदूत Ruchira Kamboj ने रूस Ukraine युद्ध पर भारत के रुख को साफ किया है और कहा है कि भारत ने लगातार युद्ध को खत्म करने का आह्वान किया। भारत ने दोनों पक्षों से कूटनीति और संवाद के रास्ते पर लौटने की अपील की है, जिसके बाद अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर PM Modi के नेतृत्व में भारत की ताकत का पता चला है। डॉक्टर साहब, रूस Ukraine युद्ध अब थमने का वक्त आ गया है, इसमें PM Modi का कितना बड़ा हाथ है?
देखिए, कई लोग, खास करके ये लेफ्ट लिबरल कबाल के लोग, पत्रकार, कुछ जो अभी हाल में ही रिटायर हुए हैं, रेजिग्नेशन दे करके अपना यूट्यूब चैनल खोल करके ज्ञान बांट रहे हैं, ये सब मजाक उड़ा रहे थे इस खबर का। पिछले एक महीने से ये लोग ये कह रहे थे कि ये तो गोदी मीडिया है, इस तरह की बातें प्रधानमंत्री मोदी के बारे में बढ़ चढ़ के बोला जाता है। लेकिन इनकी जुबान तब बंद हो गई जब सीआई के चीफ की तरफ से यह बयान आ गया कि प्रधानमंत्री मोदी की कोशिश जो है वो रंग लाएगी। उसके बाद अगला झटका इनको तब लगा जब पुतिन साहब ने फोन करके फिर से बात की। जेलेंस्की का कॉल दो दिन पहले आया और उसके बाद ये डिप्लोमेटिक सर्कल में ये बात आम हो गई कि there is only one person who is trying to break the ice, पुतिन और जेलेंस्की के बीच कुछ मध्यस्थता का रास्ता निकालने की कोशिश में जुटे हुए हैं प्रधानमंत्री मोदी। और ये खबर कि यूएन में जो इंडियन रिप्रेजेंटेटिव हैं उन्होंने बाकायदा बयान देकर के किया, तो वो तमाम खबरों की पुष्टि होती है और साथ ही ये बात भी दुनिया के सामने आती है कि जो काम तमाम महाशक्तियां नहीं कर पाई वो भारत कर रहा है, वो प्रधानमंत्री मोदी कर रहे हैं। तो ये खबर सिर्फ खबर नहीं बल्कि हर हिंदुस्तानी के लिए गर्व की बात है।
जी बिल्कुल, भारत हमेशा से अमन और चैन की बात करता आया है और रूस Ukraine युद्ध पर जल्द विराम लगने की खबरें भी आ रही हैं और जिसमें PM Modi का बड़ा हाथ बताया जा रहा है, जिससे विपक्ष को काफी मिर्ची लगी है। आगे बढ़ते हैं और अगली बड़ी खबर पर नजर डालते हैं। Congress ने Rahul Gandhi की Bharat Jodo Yatra में सुरक्षा के लिहाज से केंद्र पर सवाल उठाए थे, लेकिन अब उसका जवाब CRPF ने दे दिया है और कहा है कि Rahul Gandhi की सुरक्षा को लेकर पूरे इंतजाम किए गए थे। कई मौकों पर खुद Rahul Gandhi की ओर से ही सुरक्षा निर्देशों का उल्लंघन किया गया है। इतना ही नहीं, CRPF ने Congress के पत्र के जवाब में कहा कि साल 2020 से लेकर अब तक Rahul Gandhi ने खुद ही 113 बार सुरक्षा निर्देशों का उल्लंघन किया है। साथ ही इसके बारे में उन्हें समय-समय पर जानकारी भी दी गई थी। डॉक्टर साहब, Rahul Gandhi ने तो खुद ही सुरक्षा का उल्लंघन किया है, ऊपर से सवाल केंद्र पर।
देखिए, मैं जानता था कि ये काम होने वाला है। एक दिन पहले भी हम लोगों ने खबर की थी खबरों का पंचनामा में कि जिसमें Congress पार्टी की तरफ से बड़ी बेचैनी दिखाई जा रही थी। तो चूंकि किसी लीडर की सिक्योरिटी का मसला है तो लोग सिंपैथेटिक होकर के ही उसको एनालाइज करेंगे कि हाँ भाई, अगर उनको लग रहा है कि सुरक्षा और चाक चौबंद होनी चाहिए तो सरकार की जिम्मेदारी है। अब आपने एक काम गलत कर दिया। ये जो सवेरे सवेरे ये पवन खेड़ा साहब का जो बयान आ गया कि भाई सुरक्षा इसलिए जरूरी है क्योंकि ये यज्ञ है और यज्ञ को में विघ्न डालने वाले लोग दानव होते हैं और BJP वाले दानव हैं, तो कहीं ना कहीं से तो जवाब आएगा ही। सुरक्षा की जिम्मेदारी किसके पास? CRPF के पास। तो अगर आप ये कहते कि सुरक्षा में चूक हो रही है, हमारे कंटेनर में कुछ लोग घुस जा रहे हैं, तो CRPF को तो बताना पड़ेगा कि नहीं नहीं, हमारी तरफ से कोई चूक नहीं है, हम पूरी तरीके से सक्षम हैं। तो अब CRPF सामने आती है, कहती है कि भाई सुरक्षा में कोई दिक्कत नहीं है। ये 113 बार तो ऐसे के, और ये पहली बार नहीं है, सुरक्षा का मसला जब जब Congress पार्टी ने उठाया तब तब सुरक्षा एजेंसियों ने इस तरह के डाटाज दिए हैं। आप तो Bharat Jodo Yatra में कहते हो कि भाई सुरक्षा चाहिए, क्या पवन खेड़ा साहब या फिर Congress का कोई प्रवक्ता बताएगा कि जब आप विदेश जाते हो, जब आप थाईलैंड चले जाते हो, वहां से कहीं और आइलैंड पे निकल जाते हो, वहां मेडिटेशन करने, सिक्योरिटी अपने साथ लेके क्यों नहीं जाते? क्यों आप उन्हें रास्ते से ही वापस लौटा देते हैं? आप चीन गए, सुरक्षा लेके गए, क्यों नहीं लेके गए? आप इटली जाते हैं, आप लंदन जाते हैं, आप सुरक्षा लेके जाते हैं? नहीं जाते। क्यों नहीं जाते? तो ऐसा तो नहीं कि अगर किसी को भी, अगर Rahul Gandhi के ऊपर एक थ्रेट है तो थ्रेट सिर्फ हिंदुस्तान में ही क्यों है, विदेश में भी तो होता है। तो कई सारी चीजें हैं। Congress पार्टी दरअसल मुद्दा विहीन हो चुकी है। वो जो भी मुद्दा उठा रही है उसको कह सकते हैं कि सड़क छाप राजनीति वाले मुद्दे को Congress पार्टी उठा रही है और इसलिए कभी सीबीआई से तो कभी ईडी से तो कभी CRPF से, अब बस बच गया कि कोई थानेदार Rahul Gandhi को सिक्योरिटी के ज्ञान के बारे में कोई सबक सिखाए।
जी बिल्कुल, आगे बढ़ते हैं और अगली बड़ी खबर पर नजर डालते हैं। एनआईए केरल में प्रतिबंधित PFI और उसके सदस्यों से जुड़े छप्पन से ज्यादा ठिकानों पर आतंकी साजिश के एक मामले में छापेमारी की गई। एनआईए की रिपोर्ट में दावा किया गया था कि प्रतिबंधित PFI के नेता अलग-अलग माध्यमों से अलकायदा के संपर्क में थे। वहीं यह भी दावा किया गया कि PFI के सदस्य एक गुप्त विंग चला रहे थे। डॉक्टर साहब, ये किस गुप्त विंग की बात हो रही है?
देखिए, ये जो PFI है ये बेसिकली जिहादियों का संगठन है। हार्डकोर आइडियोलॉजी, ये जो है ये हिंदुस्तान में जो इस्लाम है उसके प्रतिनिधित्व नहीं करते। ये सलाफी वहाबी किस्म के हार्डकोर जो इस्लाम है उसको हिंदुस्तान पे लागू कराना चाहते हैं। ये आतंक में भी शामिल हैं। इनका जो पहला रूप था वो सिमी था, सिमी को बैन किया गया तो ये PFI. अब जो खबर आई कि इनके रिश्ते तो अलकायदा और इधर के ऑर्गेनाइजेशन तो है ही, आज जो छापे पड़े हैं उसका मूल जो कारण है वो समझ लीजिए। PFI पे बैन हुआ तो इनके लोग गुप्त रूप से कोई नया संगठन बनाने में जुट गए कि ताकि अब तो PFI के ऊपर बैन है, कोई नया संगठन, नाम, नया झंडा, नया रजिस्ट्रेशन, उसको लेकर के ये लोग ऑर्गेनाइज कर रहे थे। तो तमाम ऐसे ऐसे सेंसिटिव लोगों के ऊपर नजर रखी हुई है हिंदुस्तान की एजेंसियां कि जिनकी गतिविधियों के ऊपर अलर्ट आया और छप्पन जगह पे आज कार्रवाई हुई, कई लोगों को गिरफ्तार किया गया। सौ बात की एक बात, इस संगठन जो बैंड संगठन है उसको सिर्फ बैन करने से काम नहीं चलेगा। इस संगठन से जुड़े हुए लोगों को जब तक आप सलाखों के पीछे या फिर अंडमान निकोबार लक्षद्वीप में कोई एक आप टापू बना दें जहां उठा उठा करके इन लोगों को रख दें, तब जाकर के शांति आएगी। अदरवाइज ये सुधरने वाले लोग नहीं हैं। सिमी बंद हुआ, PFI शुरू कर दिया, PFI बंद होगा, कुछ और ये शुरू कर देंगे, उसको बंद करेंगे आप, कुछ और ये शुरू कर देंगे। तो ये जो आज की कार्रवाई है उसी संदर्भ में ली गई कार्रवाई है।
जी, एनआईए ने छापेमारी में PFI के खिलाफ अब बड़े खुलासे करने शुरू कर दिए हैं। आगे बढ़ते हैं। दिवंगत अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत को लेकर अब केस और आगे बढ़ गया है। सुशांत सिंह राजपूत केस में सीबीआई जल्द ही मॉर्चरी के सर्वेंट रूप कुमार शाह को दिल्ली बुलाकर बयान भी दर्ज करा सकती है। डॉक्टर साहब, अब इसके बाद क्या खुलासे हो सकते हैं?
देखिए, जो खुलासा हुआ वो चौंकाने वाला नहीं है। Capital TV के जो दर्शक होंगे, ये सारे सवाल हम लोगों ने उस वक्त भी उठाए थे कि भाई रात के अंधेरे में चोरी चोरी चुपके चुपके क्यों सुशांत सिंह राजपूत का पोस्टमार्टम किया गया, किसके आदेश पे किया गया, क्या उसके लिए कोई स्पेशल परमिशन ली गई, किसने किया, उसकी वीडियोग्राफी क्यों नहीं हुई। अब दो खुलासे हुए, दो रिस्पॉन्सिबल लोग जो इस केस से जुड़े हुए हैं और एक अथॉरिटी जिनको माना जा सकता है। रूप कुमार शाह 28 साल से पोस्टमार्टम कर रहे हैं। इनका काम डेड बॉडी को बाकायदा उसको चीर लगाना और उसके बाद पोस्टमार्टम के बाद सिलाई करने का काम है। एक्सपीरियंस्ड हैंड, 28 साल का, वो ये दावा कर रहा है कि उन्होंने डॉक्टर्स को कहा कि ये तो आत्महत्या का मसला नहीं है, हाथ पैर टूटे हुए हैं, आंख के नीचे चोट का निशान है और जो गले पे भी जो दाग है वो सुसाइड का नहीं है, ये ऐसा लग रहा है कि पीछे से किसी ने खींच के उसकी जान ली है। तो अब सीबीआई की तरफ से कहा गया है कि फिर से वो रूप कुमार शाह के बयान के ऊपर कुछ इन्वेस्टिगेट करेंगे। क्या इन्वेस्टिगेशन में होगा तो डॉक्टर्स से भी पूछताछ की जाएगी। कूपर हॉस्पिटल का वैसे भी रिकॉर्ड खराब रहा है लोगों की नज़रों में, तो ये एक तो मसला वो है। दूसरा, गुप्तेश्वर पांडे जो बिहार के डीजीपी, वो साफ-साफ कह रहे हैं कि जब बिहार की टीम वहां गई थी तो इनके अधिकारी को 15 दिन के लिए बंधक बना लिया गया था, मुंबई की पुलिस ने कोऑपरेट नहीं किया था, मानो कि कुछ छुपाने की कोशिश की जा रही है। तो नए खुलासे हुए हैं, सीबीआई को एक्शन में आना चाहिए। इन गवाहों और चश्मदीद हैं ये लोग, इन लोगों से पूछताछ करनी चाहिए और जांच को आगे लेकर के जा, ले जाना चाहिए, क्योंकि करोड़ों लोग सुशांत की मौत के राज उसके सच को जानना चाहते हैं।
जी बिल्कुल, अब सुशांत मामले में नए-नए खुलासे हो रहे हैं, जिसके बाद हर नया दिन दिवंगत सुशांत सिंह राजपूत को इंसाफ की ओर ले जा रहा है। आगे बढ़ते हैं और अगली बड़ी खबर पर नजर डालते हैं। बॉलीवुड singer Arijit Singh बेहद सुर्खियों में हैं, लेकिन इस बार सुर्खियों का विषय उनकी कला नहीं बल्कि उनका कॉन्सर्ट बना। 18 फरवरी को Kolkata में अरिजीत का कॉन्सर्ट होने वाला था, लेकिन पुलिस की परमिशन ना मिलने की वजह से कॉन्सर्ट को रद्द कर दिया गया। दरअसल Kolkata इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2022 में अरिजीत ने अपना पॉपुलर गाना गेरुआ गाया था, जिसके कुछ दिनों बाद ही उनका कॉन्सर्ट रद्द कर दिया गया। इस बीच गेरुआ रंग को लेकर अब टीएमसी और BJP की राजनीति शुरू हो गई है और भाजपा नेता अमित मालवीय ने Mamata Banerjee पर निशाना साधते हुए कहा है कि ममता ने अरिजीत सिंह के मंच पर रंग दे मोहे गेरुआ गाने की वजह से कॉन्सर्ट रद्द करवा दिया है। डॉक्टर साहब, क्या Mamata Banerjee अब गेरुआ से डर गई हैं?
देखिए, Mamata Banerjee के राजनीति का एक अलग स्टाइल है। वैसे वहाँ की तरफ से ये कहा जा रहा है कि जी ट्वेंटी का कोई समिट है, ये है, वो है, बहानेबाजी। लेकिन जो राजनीति इसके ऊपर हो रही है तो रंग से तो बड़ा प्रेम है Mamata Banerjee को। जब शुरुआत हुई थी तो जब कभी भी ये कहीं किसी पब्लिक फंक्शन में जाती थी, अगर वहां पे कोई लाल कारपेट नजर आ गया, वो उस मंच को छोड़ के चली जाती थी। वो कहती थी कि बिल्कुल रंग बदलो, उनको लाल नहीं चाहिए। लाल इसलिए नहीं चाहिए क्योंकि रेड कम्युनिस्टों का रंग वो मानती है। जो वहां पर राइटर्स बिल्डिंग था वो रेड कलर की बिल्डिंग थी। Mamata Banerjee आई, कलर बदल दी, नहीं चाहिए लाल। अब यही हेट्रेड उनका गेरुआ से, लेकिन गेरुआ से बच के कहां जाओ? ममता दीदी को यह समझना चाहिए कि अरिजीत के इस रंग दे तुम मोहे गेरुआ, इस पे तो आपने आपत्ति जता दी, उसके कंसर्ट को आपने बंद कर दिया, लेकिन जिसकी फिल्म का गाना है उसके बगल में बैठ के आप उसे कहते कि वो आपका भाई है। ये तो मुझे पता नहीं, मैं तो फिल्म देखा नहीं, लेकिन लोग कह रहे कि भाई शाहरुख खान की फिल्म का ही गाना है ये। तो शाहरुख से दोस्ती, जिसने गेरुआ गाना बनाया, जिसकी फिल्म में वो, जिसमें वो एक्ट कर रहा है, ये बेचारे ने तो सिर्फ पीछे से आवाज दी, लोग पहचान भी नहीं पाएंगे कि भाई गेरुआ के पीछे सिंगर कौन है। लेकिन फिर भी अगर आपको उस गाने से, उस रंग से परेशानी है, तो आप समझिए कि कितना ज्यादा कट्टर किस्म की राजनेता Mamata Banerjee है। और मैं आपको इसका दूसरा पहलू बता दूं, जिस राजनेता, जिस मंत्री, जिस चीफ मिनिस्टर, जिस प्रधानमंत्री के पास कोई एजेंडा नहीं होता ना, वो यही सब बेकार की चीज़ों में राजनीति को उलझाते हैं, क्योंकि उनको काम करना नहीं है। कभी रंग पे तो कभी किसी और चीज़ के ऊपर, कभी गाने पे, कभी फिल्म पे राजनीति करना इनकी आदत बन जाती है।
जी, Mamata Banerjee उन नेताओं में से हैं जो सिर्फ उन्हीं कलाकारों को अपने राज्य में मंच देती हैं जो भारत के शासन पर सवाल उठाएं, जो हिंदुओं की भावनाओं के साथ खिलवाड़ करें। और Arijit Singh का कॉन्सर्ट रद्द होना इसका जीता जागता उदाहरण है। हमारे साथ चर्चा में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब।
धन्यवाद।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद।